चेहरे पर आएगा बिना मेकप के ग्लो, बस फॉलो करें ये ब्यूटी टिप्स नमबर एक, आलू को घिसकर चेहरे पर स्क्रब की तरह लगाएं फिर दूसरे दिन कच्चा दूद लगाएं इससे तवचा के दाग हलके हो जाते हैं कद्दूकस किया हुआ खीरा तवचा की क्लींजिंग और टोनिंग करता है नमबर दो, नारियल पानी में एक चम्मच शहद मिलाकर उसे आईस ट्रे में डालकर बर्फ जमा दें फिर रोज एक टुकडा निकल कर हलके हाथों से चेहरे पर मलें दस मिनट बाद पानी से धोलें नारियल के पानी में केराटिन होता है जो तवचा की उपरी परत को हटा कर नई तवचा विकसित करता है नमबर तीन, एक टीस्पून दूद की मलाई में एक चुटकी हल्दी पाउडर और एक चार चम्मच गुलाबजल मिलाकर चहरे पर हलके हाथों से गोलाई में मलें फिर ऐसे ही छोड़ दें बीस मिनट बाद चहरा हलके गुंगुने पानी या ताजे पानी से धोलें इसे रोजाना दो महीने तक करने से रंगत साफ होगी और दाग भी दूर हो जाएंगे नमबर चार टमाटर के अंदर एंटी ऑंक्सिडेंट्स होते हैं जो तवचा को पोशन प्रदान करते हैं टमाटर को बीच से काट कर उसे दोनों हाथ में लेकर चहरे पर गोलाई में घुमाते हुए कुछ देर तक हलके हाथों से मलें फिर दस मिनट के लिए छोड़ दें साफ पानी से धोकर चहरा सुखाएं और मॉइस्टराइजर लगाएं ऐसी और बहतरीन जानकारी के लिए हमें फॉलो जरूर करें